आज भी आध हैं बच्पन के बोपल जहां आखों में सपने और दिलों में प्यार था। जहां पापा ने उंगली पकड़ कर चलना सिखाया वहीं उनी के दिये आतम विश्वास ने गिरने से उठना सिखाया। जहां मा ने संसकारों में रहना सिखाया मेरे पापा ने मुझे मुझे मुश्किलों से लड़ना सिखाया। लोग कहती हैं कि बेटी मा का साया होती है पर जरूरी तो नहीं वो हमेशा मा जैसी होती है। अगर बेटी मा का साया होती है तो वो ही बेटी पापा की भी परचाई होती है जो अपनी सारी फर्माईशों को पापा से करती है अपनी बात कहने से भी नहीं डरती है क्योंकि उस बेटी ने अपने पापा की जिन्दगी का पूरा सफर देखा होता है उस बेटी को पता है कि कितना संगर्ष करके आज उसके पापा ने ये मुकाम पाया है उस बेटी ने देखा होता है अपने पापा को चुपके से सबसे नजरी बचा के रोते हुए बहस समझती है अपने पापा के हालात अपने पापा का प्यार तभी तो बेटियां पापा को प्यारी होती हैं और हमेशा उनके दिल में बसती हैं हमारी खुशी में खुश होने वाले, हमारी जीत पर मुस्कुराने वाले, हमारी जिन्दगी को आसान बनाने वाले वो पापा ही तो है अपने मम्मी पापा की भावनाव को समझे क्योंकि उन्होंने तब भी हमारी बाते सुने थी जब हमें बोलना भी नहीं आता था